हेलो फ्रेंड्स, Duaa classes पर आपका स्वागत है। Prakhar karyapustika गणित कक्षा आठ में हम आज कार्यपत्रक को हल करेंगे। दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, आज हम आकलन नंबर बारह को हल करेंगे। प्रश्न नंबर एक, नीचे दिए गए छायांकित भाग को दशमलव भिन्न के रूप में लिखें। दोस्तों, हमें यहाँ एक बॉक्स दे रखा है, उसमें खंड बने हुए हैं, यानी हमें इसी से ही छायांकित भाग को दशमलव भिन्न में दर्शाना है। तो हम ये देखते हैं कि इसमें कुल कितने भाग छायांकित है, तो हम गिन, गिनने पर हमें चौंतीस भाग छायांकित भाग हैं और कुल भाग हैं सौ, तो चौंतीस बटा सौ यानी जीरो पॉइंट तीन चार आंसर इसका आएगा दशमलव में। नेक्स्ट दोस्तों, इसमें भी छायांकित भाग हैं छत्तीस और कुल भाग हैं सौ, यानी छत्तीस बटा सौ यानी जीरो पॉइंट तीन छः दशमलव के रूप में आंसर आएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, इसमें कुल तीन भाग छायांकित है तो तीन, कुल भाग हैं दस, तीन बटा दस, तीन में जब हम दस का भाग देंगे तो जीरो पॉइंट तीन हमें प्राप्त होगा। नेक्स्ट दो नंबर, नीचे दिए गए दशमलव भिन्न को चित्र में छायांकित करें। दोस्तों, अब हमें यहाँ जीरो पॉइंट पाँच चार दे रखा है, यानी पॉइंट पाँच चार को जब हम हल करते हैं साधारण भिन्न के रूप में, तो यहाँ से दशमलव हटाने पर हमें सौ प्राप्त होगा, यानी चौपन बटा सौ, यानी कुल भाग जो छायांकित है वो चौपन है और इस खंड में या इस खाने में कुल भाग सौ बने हुए हैं, उसमें से हमें चौपन भाग को छायांकित करना है। तो दोस्तों, हमने चौपन भाग को छायांकित कर दिया है। दोस्तों सेकंड है यहाँ जीरो पॉइंट एट वन, इसी प्रकार हम हल करेंगे पॉइंट एट वन को, तो हमें दशमलव हटाने पर हमें सौ प्राप्त होगा, यानी इक्यासी भाग छायांकित करने हैं, कुल भाग सौ हैं। दोस्तों हमने इक्यासी भाग को छायांकित कर दिया है। नेक्स्ट है जीरो पॉइंट नाइन सिक्स, यानी इसमें हमें पॉइंट को हटाने पर हमें यहाँ सौ प्राप्त होगा, यानी कुल भाग सौ है और हमें छायांकित करने हैं नाइन्टी सिक्स यानी छियानवे, तो हमने छियानवे भाग को छायांकित कर दिया है। ऐसे दोस्तों आपको करना है। नेक्स्ट है नीचे सॉरी ये तीन नंबर दशमलव संख्याओं के अंकों का स्थानीय मान लिखें। अब हमें दोस्तों स्थानीय मान लिखना है। संख्या हमें दे रखी है तीन सौ बारह पॉइंट सात में सैकड़ा तीन है, दहाई एक है, इकाई दो है, दो लिख देंगे, दशांश या दशांश सात है तो हम यहाँ दशांश सात लिख देंगे। नेक्स्ट दोस्तों में संख्या दे रखी है चार सौ आठ पॉइंट नौ, इसमें सैकड़ा चार है, दहाई जीरो, इकाई आठ और दशांश है नौ, तो हम दोस्तों यहाँ लिख देंगे। इसी प्रकार नेक्स्ट है एक सौ बत्तीस पॉइंट चार, इसमें सैकड़ा एक, दहाई तीन, इकाई दो और दशांश है चार, तो हम यहाँ चार लिख देंगे। दोस्तों नेक्स्ट है नीचे दिए गए साधारण भिन्न को दशमलव भिन्न के रूप में लिखें। अब हमें यहाँ चार बटा दस, यहाँ तीस बटा सौ, यहाँ पैंतालीस बटा सौ और यहाँ साठ बटा सौ। दोस्तों यदि यहाँ संख्या में जो भाग वाली संख्या यदि यहाँ जीरो एक जीरो है तो हम यहाँ एक पॉइंट एक संख्या छोड़कर यहाँ एक दशमलव लगा देंगे। इसी प्रकार हम हल करेंगे। चार बटा दस को जीरो पॉइंट चार दशमलव भिन्न प्राप्त होगी, तीस बटा सौ में जीरो पॉइंट तीन दशमलव भिन्न प्राप्त होगी, पैंतालीस बटा सौ में जीरो पॉइंट चार पाँच दशमलव भिन्न हमें प्राप्त होगी, साठ बटा सौ में जीरो पॉइंट छः दशमलव भिन्न हमें प्राप्त होगी। नेक्स्ट है नीचे दिए गए दशमलव भिन्न को साधारण भिन्न के रूप में लिखें। यानी दोस्तों जीरो पॉइंट एक पाँच है, जब हम इसका दशमलव हटाएंगे, यहाँ से दशमलव हम हटाएंगे तो यहाँ दो संख्या है तो दो जीरो आएगी यानी सौ आएगा, तो पंद्रह बटा सौ। जीरो पॉइंट आठ में साधारण भिन्न बनेगी आठ बटा दस, जीरो पॉइंट सात छः में दस साधारण भिन्न बनेगी छिहत्तर बटा सौ। इसी प्रकार एक पॉइंट चार जीरो में हमें साधारण भिन्न बनेगी एक सौ चालीस बटा सौ। दोस्तों नेक्स्ट है नीचे दिए गए दशमलव भिन्नों को घटते क्रम में लिखिए। यानी घटते क्रम में दोस्तों हमें ये पूछ रहा है अवरोही क्रम, अवरोही क्रम हमें पूछ रहा है। इसमें हमें सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या लिखनी होती है, तो हम यहाँ देखते हैं सबसे बड़ी संख्या है चार पॉइंट एक तीन, इससे छोटी एक पॉइंट चार तीन, फिर जीरो पॉइंट चार एक, फिर जीरो पॉइंट दो, फिर आएगा जीरो पॉइंट जीरो नौ जो कि सबसे छोटी संख्या है।
दोस्तों नेक्स्ट हम हल करते हैं। नीचे दिए गए दशमलव बिंदुओं का मान निकालें। इन संख्याओं को जोड़ना है। हमने पिछली वीडियो में भी दशमलव वाली संख्याओं का जोड़ और घटाव हमने सीखा है। तो दो और तीन पाँच, सात और एक आठ, दो और दो चार, दशमलव लगाएँगे चार और दो छः, यानी छः पॉइंट चार आठ पाँच प्राप्त होगा। इसी प्रकार नेक्स्ट है छः पॉइंट दो दो आठ में दो पॉइंट एक तीन जीरो जोड़ना है तो हमें आंसर प्राप्त होगा आठ पॉइंट तीन पाँच आठ। नेक्स्ट हमें एक संख्या दे रखी है तीन पॉइंट एक जीरो दो में से हमें घटाना है एक पॉइंट दो सात नौ, घटाने पर हमें आंसर प्राप्त होगा एक पॉइंट आठ दो तीन। नेक्स्ट छः पॉइंट तीन चार पाँच में हमें घटाना है दो पॉइंट एक जीरो तीन, तो आंसर प्राप्त होगा चार पॉइंट दो चार दो। दोस्तों आपको ये सवाल हल करने हैं और इस आंसर तक आपको पहुंचना है। नेक्स्ट है अभिषेक के पास रुपए सात पॉइंट चार पाँच है, वह रुपए पाँच पॉइंट तीन जीरो की टॉफ़ी खरीदता है। अभिषेक अभिषेक के पास अब कितने रुपए शेष बचते हैं, यानी उसके पास कुल सात पॉइंट पैंतालीस रुपये हैं या सात पॉइंट चार पाँच रुपये हैं और उसमें से वह पाँच पॉइंट तीन जीरो की टॉफ़ी खरीदता है तो शेष पूछ रहा है, यानी हमें माइनस करना है। माइनस करेंगे तो हमें दो पॉइंट एक पाँच रुपये शेष बचेंगे। दोस्तों नेक्स्ट है उर्मिला का घर उसके स्कूल से पाँच किलोमीटर तीन सौ पचास मीटर की दूरी पर है, पाँच किमी तीन सौ पचास मीटर की दूरी पर है। वह एक किलोमीटर सत्तर मीटर पैदल चलती है और शेष दूरी बस से तय करती है। उर्मिला द्वारा बस से तय की गई दूरी ज्ञात करें। दोस्तों एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होते हैं, तो अब हम पाँच पॉइंट तीन पाँच जीरो में से एक पॉइंट सात जीरो यानी एक पॉइंट सात जीरो जीरो को हम घटा देंगे तो आंसर आएगा तीन पॉइंट छः पाँच जीरो किलोमीटर। जो उर्मिला है वो तीन पॉइंट छः पाँच जीरो किलोमीटर दूरी बस से तय करती है। दोस्तों आज हमने का आकलन नंबर बारह जो कि पेज नंबर पचास पर था उसको हमने हल किया है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।